जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं Ajay Kumar Varanasi उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल Nav shikshan पे स्वागत करता हूँ। बच्चों ये आपके सामने आज ओरिजिनल पेपर है उत्तर प्रदेश nmms का, और ये ध्यान दें जो अन्य राज्य के बच्चे देख रहे हैं, बिहार, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, वो ये ना सोचें कि ये यूपी का पेपर है तो हमें आवश्यकता नहीं है। ये देखिए कई बार मैंने बताया हुआ है और आपका भी पेपर मैंने सभी राज्यों को सॉल्व किया हुआ है। सभी में बच्चों सेम पैटर्न है जो यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि सामान्य मानसिक योग्यता। अब आपको दिख रहा होगा सामान्य मानसिक योग्यता के 90 प्रश्न, जनरल मेंटल एबिलिटी टेस्ट 90 क्वेश्चंस और शैक्षिक अभिरुचि परीक्षा यानी कि स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड के 90 प्रश्न आते हैं। तो सेम पैटर्न है चाहे आप जिस राज्य के हों। और बच्चों जिस तरह से कंपटीशन बढ़ रहा है, अब कट ऑफ डिसाइड हो रही है, तो आपको कई राज्यों के प्रश्न हल करने होंगे, ठीक है। तो ये लास्ट ईयर का पेपर है जो कि नवंबर में हुआ था। इसको मैं बच्चों आज पूरा विधिवत सॉल्व करके बताऊंगा और आपको बताना चाहूँगा कि ऑलरेडी 3-4 साल से मैं बच्चों को लगातार तैयारी करा रहा हूँ। मैं एक गवर्नमेंट टीचर हूँ और आपको पूरी प्लेलिस्ट मैंने अच्छे से बनाई हुई है जिसमें आपको अलग-अलग मैट के जो 90 क्वेश्चंस आते हैं उसके लिए अलग से मैंने एक-एक टॉपिक वाइज वीडियो बनाया हुआ है। साथ में सेट के अंतर्गत विज्ञान यानी कि साइंस के, अ, सभी चैप्टर्स को लगभग समझाया हुआ है, मैथ्स के टॉपिक्स को समझाया हुआ है, सोशल स्टडी यानी कि सामाजिक अध्ययन के एक वीडियो अलग प्लेलिस्ट बनाई हुई है और जो सॉल्व पेपर है उसका अलग प्लेलिस्ट बनाया हुआ है। तो आप कृपया चैनल की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। साथ ही साथ बच्चों व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, तो 7000 बच्चे लगभग nmms वाले जुड़े हुए हैं। ऐसे में बच्चों क्लास 6 की नवोदय विद्यालय, विद्या ज्ञान, अटल आवासीय विद्यालय, काफ़ी परीक्षाओं की तैयारी कराता हूँ, ठीक है। तो किस, जिस भी राज्य के हों आपको पूरी यहाँ मदद मिलने वाली है। आइए अब वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। अब देखिए ये प्रश्न पत्र आपके सामने है, खंड 1 है, पार्ट 1 है, जी मैट 2024। जो क्वेश्चन पेपर आएगा बच्चों वो सभी राज्यों का वैसे ही है कि एक तरफ हिंदी और एक तरफ इंग्लिश रहता है, मतलब इंग्लिश साथ में रहता ही रहता है, ठीक है। तो क्योंकि फिर स्क्रीन काफ़ी छोटी दिखेगी तो मैं हिंदी वाला ही पार्ट लेके चल रहा हूँ, क्योंकि इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आप इंग्लिश मीडियम से हैं कि हिंदी मीडियम से हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए सवाल क्या रहता है, इसको ध्यान से पढ़ लें कि प्रश्न 1 से 12 तक प्रत्येक पद में 4 पद हैं। हाँ भाई 4 पद हैं, ठीक है। 3 पद किसी न किसी रूप में ए, मतलब एक समान है और एन एक अन्य पद तीनों से भिन्न है। इसमें से कोई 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 एक पद, कोई भी एक चीज़, देखिए नंबर ही नहीं है, देखिए इसमें अल्फ़ाबेट कुछ भी आ जाएगा तो उसमें से भिन्न है, तो उसी भिन्न को हमको छांटना है और उसको टिक लगा के ओ एम आर में भरना है, ठीक है। तो प्रश्न जो है, अब इन संख्याओं को ध्यान से देखिए, 13, 17, 23 और 63। बच्चों देखिए जब भी नवोदय विद्यालय की भी मैं तैयारी कराता हूँ और मैट की भी, तो मैंने हमेशा बताया हुआ है आपको अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या जो है वो 100 तक याद होनी ही चाहिए, ठीक है, बिना उसके नहीं हो सकता। इसमें बच्चों कई बेसिक वीडियोस में मैंने बताया भी हुआ है, ठीक है। तो आपको किस तरह से तैयार करना है, क्योंकि ये सब चीज़ें काम आएंगी। एक से दस तक कौन कौन से अभ्यास अभाज्य संख्या दो, तीन, पाँच और सात, ठीक है। ग्यारह और बीस के बीच में कौन कौन सी हैं, ग्यारह, तेरह, सत्रह और उन्नीस। इसका बच्चों देखिए जब सवाल कई तरह के आते हैं ना तब उसमें आपको काफ़ी मदद मिलने वाली है। इक्कीस और तीस के बीच में तेईस और उनतीस है। ऐसे ही करके आप इकतीस और उसमें चालीस के बीच में इकतीस और सैंतीस है, और फोर्टी वन फिफ्टी के बीच में फोर्टी वन, फोर्टी थ्री, फोर्टी सेवन है, ठीक है। फिर फिफ्टी थ्री और फिफ्टी नाइन है, फिर सिक्सटी वन और सिक्सटी सेवन है, फिर सेवेंटी वन, सेवेंटी थ्री और सेवेंटी नाइन है, फिर एट्टी थ्री और एटी नाइन है, ठीक है। और नाइन्टी वन से हंड्रेड के बीच में केवल नाइन्टी सेवन है, ठीक है। तो आप ये नोट डाउन कर लीजिएगा, ऐसे आपको ऊपर नीचे मैंने कर दिया है। तो इसमें हम देखते हैं कि सिक्सटी थ्री को छोड़कर सभी जो हैं वह अभाज्य संख्या यानी कि प्राइम नंबर्स हैं। अगर आपको याद होगा तो ये सवाल को फिर आपको सोचने में, क्योंकि फिर आप हर एक संख्या से देखेंगे भाई दो से कट रहा है कि नहीं, तीन से कट रहा है कि नहीं, पाँच से कट रहा है कि नहीं, फिर आपका सात से कट रहा है कि नहीं, ग्यारह से कट रहा है कि नहीं, तेरह, आप चेक करना पड़ेगा और उसमें आपका काफ़ी समय नुकसान जाएगा और सवाल आते हुए छूट जाएंगे, ठीक है। अब प्रश्न दो को अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें एक सीरीज की तरह है। आप सोचेंगे कि इसको कैसे हल किया जाए, या तो घटा के सोचेंगे पहले कि भाई घटाएं, तो जब घटाएंगे देखेंगे अलग-अलग अंतर आ रहा है, ठीक है। और फिर आप अगर ध्यान से और देखते हैं, देखिए इन मैट के सवालों को ना कई तुक तुक्का मतलब कोई कोई भी ट्रिक लगा के आपको हल करना होता है। और कई बार ऐसा देखा गया है जब आंसर की आती है तो एक से दो प्रश्न सही होते हैं। तो मैं जो सोच रहा हूँ हो सकता है आप अलग सोच के उत्तर निकालें, ठीक है। लेकिन जो हम सोच रहे हैं वो, वो सब पे लागू होना चाहिए, जो चारों ऑप्शन है उस पर लागू होना चाहिए। अगर हम देखें तो यहाँ पर ये जितनी संख्याएं हैं वो सम संख्याएं हैं, यानी कि वो एक इवन नंबर के पेयर हमें दिख रहे हैं, ठीक है। 63 और 77 ये ऑड नंबर है, यानी कि विषम संख्या है हमारे सामने, ठीक है। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर फोर जो बच्चों है वो सही है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें देखिए बच्चों इस तरह के जब भी सवाल हल करने हो, मैंने काफ़ी बार बताया है, तो आप वीडियोस जो मैट की प्लेलिस्ट है उसको देखिएगा। यहाँ पे फिर बता देता हूँ आपको करना क्या है। ए से एम तक लिखिए, यही इसी तरीके से लिखिएगा, क्योंकि जब आप सवाल हल करेंगे ना आपको काफ़ी आसान हो जाएगा। फिर नीचे M A M M N O पी क्यू ऐसे ऐसे करके ए के नीचे जेड आएगा, यानी कि यहाँ से लेकर कुल तेरह अल्फ़ाबेट आएंगे और यहाँ पे भी कुल आपके तेरह अल्फ़ाबेट आएंगे। ठीक है, तो इसका ये देखिए इस तरह से लिखने से फ़ायदा क्या है, ये इसका उल्टा नंबर ये भी हमें पता चलता है और सब पे आपको संख्या डाल देनी है। ठीक है, तो ये देखिए एम जो तेरहवें स्थान पे आएगा, फिर चौदहवें स्थान पे, ऐसे गिनती आप ए बी सी डी करके गिनती करके लिख दीजिएगा। ठीक है, तो आप पाएंगे इस सवाल को हल करने के लिए ऐसे ही देखिए अभी आगे और भी सवाल है अल्फ़ाबेट वाले, तो इसमें ये मदद मिलेगी, आप एक कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, तो अब मैं बताऊंगा तो आपको आसानी से समझ में आएगा। आर जो है अगर संख्या के हिसाब से देखें पी क्यू आर अठारहवें स्थान पर है, एक्स चौबीसवें स्थान पर, देखिए एक्स वाई जेड होता है ना, तो ये छब्बीसवां, ये पच्चीसवां है, ये तो चौबीसवां होगा। फिर वी जो है बाईसवें स्थान पर है, एम जो है क्या बारहवें स्थान पर है, नहीं ये तो तेरहवें स्थान पर है। तो यहाँ पर ये अपवाद है, ये अलग है, तो ये उत्तर यहाँ सही होगा। बच्चों देखिए एक एक सवाल को समझाने में काफ़ी समय लगेगा और <clears throat> कुछ चीज़ें आप पहले से, अब जब नेक्स्ट वीडियो आएगा तो अल्फ़ाबेट वाली चीज़ें कॉपी में लिख कर तैयार रखिएगा ताकि आप उसको समझकर वहीं जल्दी से हल कर सकें। अब क्वेश्चन नंबर फोर है आपके सामने। तो देखिए जब भी इस तरह के प्रश्न होते हैं तो हम जो अल्फ़ाबेट दिए रहते हैं उनको लेकर प्लस माइनस करके देखते हैं इसमें कितना गैप है, क्या है क्या है। तो कई चीज़ें <clears throat> डायरेक्ट सोच के वैसे ही तुरंत हो जाती हैं। तो इस वाले सवाल में भी अगर हम देखेंगे तो तुरंत सोच के होने वाला है, क्योंकि अगर हम वॉवेल की बात करें ए ई आई ओ यू, ठीक है, तो हम देखते हैं कि पी यहाँ पर वॉवेल नहीं है, ई वॉवेल है, पहला पहला अल्फ़ाबेट ले रहा हूँ, ओ वॉवेल है, ए वॉवेल है। ये इसमें देखिए कोई भी आप अल्फ़ाबेट में प्लस माइनस करेंगे तो आपको रिज़ल्ट अलग अलग आएगा। जब अलग अलग आएगा तो आप सोचेंगे भाई और क्या हो सकता है, तो ये अल्फ़ाबेट को भी आप ध्यान में रखेंगे इस तरह के प्रश्नों को। तो यहाँ पर पुट में पहला अल्फ़ाबेट नहीं है, ठीक है, इस हिसाब से इसका ऑप्शन नंबर वन बच्चों सही है। ठीक है, अब आइए क्वेश्चन नंबर फाइव देखें। इसमें भी जब हम देखेंगे <clears throat> क्वेश्चन नंबर फाइव में तो आप प्लस माइनस करेंगे या उसके नंबरों को जोड़ेंगे, सब अलग अलग आएंगे। तो इसमें क्या सोचना है, इसमें भी बच्चों वॉवेल का ही सोचना है, ए ई आई ओ यू. ठीक है, तो इसमें हम देखते हैं इसमें वॉवेल कितना है एक, इसमें वॉवेल कितना है एक, इसमें देखिए आई एक वॉवेल, <clears throat> इसमें देखिए ओ और यू दो वॉवेल। तो यहाँ पर ये अपवाद हो रहा है ऑप्शन नंबर वन, बाकी सभी में एक वॉवेल है, इसमें क्या है दो वॉवेल है। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर सिक्स। ठीक है, इसको एज ए होमवर्क लीजिए और आप मुझे बताइए कि इसमें option one, option two, option three, option four कौन सा होगा। साथ ही अपना नाम और ज़िला अवश्य लिखिएगा जब आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, तो यहाँ हम देखते हैं जापान सिंगापुर को छोड़कर अन्य सभी में पहले देश हैं, उसके बाद उनकी राजधानी दी गई है। ठीक है, तो यहाँ पर चीन है, बीजिंग उसका कैपिटल है, रूस मास्को है, ठीक है, और स्पेन आपका मैड्रिड है, ठीक है, और जापान सिंगापुर। तो ये गलत है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीसरा ऑप्शन सही होगा। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर एट, कुछ देखिए बच्चों काफ़ी आसान रहेंगे, कुछ चीज़ सेकंड में कर लेंगे, कुछ जो है आपको समय लेंगे। ठीक है, यहाँ पर देखिए इंस्ट्रूमेंट्स, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, बांसुरी, गिटार, वायलिन, हारमोनियम, सभी को <clears throat> हाथ या अन्य सहायता से बजाया जाता है। बांसुरी को मुंह की सहायता से बजाया जाता है। ठीक है, तो इसलिए इसका बच्चों ऑप्शन नंबर वन सही होगा, ये काफ़ी आसान था। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, आयरन लोहा, निकल, कोबाल्ट और अल्युमिनियम। ठीक है, तो इसमें देखिए अल्युमिनियम को छोड़कर अन्य सभी का परमाणु क्रमांक जो है वो बीस से ज़्यादा है। ठीक है, अब इसके लिए आपको hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron जो हमारे तत्व हैं उनको कम से कम बीस तक आपको ध्यान में रखना होगा। ठीक है, तब आप ये हल कर पाएंगे। ठीक है, तो ये बीस के अंदर आएगा, बाकी जो है बीस के ऊपर जा रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर चौथा बच्चों सही होगा। इसमें बच्चों ध्यान दीजिएगा, ये सभी चारों जो हैं वो आपके मेटल ही हैं। ठीक है,
क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए इस तरीके से भी आप समझिए कि आयरन, निकल और कोबाल्ट, ये जो तीन तत्व हैं, तीन एलिमेंट हैं, तीन धातु हैं, ये मैग्नेटिक हैं, यानी कि ये चुंबक की तरफ खींचे जाते हैं। ठीक है, चुंबक तो इनमें होता है और अल्युमिनियम में नहीं होता है। तो देखिए जिस भी तरीके से आप सोच के चले, चाहे आप इसके जो एटॉमिक नंबर है उसको याद कर लें, उससे भी यह हल होगा, और साथ में ये जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ हैं उनको भी आप ध्यान रखिएगा कि आयरन, निकल और कोबाल्ट में मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं और अल्युमिनियम में नहीं होती हैं। उस आधार पर भी देखिए अल्युमिनियम जो है उत्तर सही होगा। तो जैसा मैं बताता हूँ कि जिस तरीके से आप सोचते हैं उस तरीके से आंसर निकलना चाहिए, और दोनों ही तरीके से देखिए यहाँ पर अल्युमिनियम आंसर आ रहा है।
देखिए क्वेश्चन नंबर दस काफ़ी आसान है, कान, वृक्क, फेफड़ा और यकृत। ठीक है, इसको इंग्लिश में दिखा दें, ईयर, किडनी, लंग्स और लीवर। ठीक है, तो यहाँ आप देखेंगे कि ये सब जो अंग हैं सभी अंदर शरीर के पाए जाते हैं, जो कान है वो बाहर पाया जाता है, यानी कि वृक्क, यकृत, फेफड़ा शरीर के अंदर और ये शरीर के बाहर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन आज होमवर्क ला आप लीजिए और इसको बताइए कि इसमें कौन सा ऑप्शन बच्चों सही है। ठीक है, आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए। एक एक सवाल को ऐसे ही समझा कर बताना हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बच्चों कमेंट कीजिएगा। Thank you, thank you very much.